हेलो फ्रेंड्स तो मैं आज आपके लिए फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, हरे प्याज के पकौड़े जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आप इसे चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो चलिए फिर देर किस बात की हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे 400 से 500 ग्राम हरे पत्ते लिए हैं। हमने इसे चार पांच पानी अच्छे से धो दिए हैं। उसके बाद हम इसे छोटे छोटे बारीके से काट लेंगे। आप अपने हिसाब से जैसा आपको पसंद आए आप इसे काट सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे काट लिए हैं, ऐसे ही आपको भी काट लेना है। अब इसका हम मटेरियल तैयार करेंगे, जिसमें हम एक कटोरी बेसन डालेंगे। उसके बाद हमने इसमें हरे मिर्च भी काट के डालेंगे। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा हम इसमें जीरा भी डालेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से सबको मिक्स कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर डालना भूल गई हूँ और मिर्च पाउडर भी। तो चलिए हम इसमें हल्दी पाउडर डाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर यूज किया है और एक चम्मच हरी मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। उसके बाद हम इसको अच्छे से थोड़ा सा पानी डाल के और मिक्स करेंगे। दोस्तों, ये रेसिपी जो है आप अपने घरों में एक बार बनाए के ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए हमने इसे लगभग अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम दो तीन मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें हम रिफाइंड डालेंगे। हमारा कढ़ाई गर्म हो चुका है। उसके बाद हमारा रिफाइंड गर्म हो जाएगा तो इसमें हम थोड़ा सा पहले डाल के देख लेंगे कि हमारा ऑयल गर्म है कि नहीं। तो देख सकते हैं आप, हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें छोटे-छोटे करके एक-एक करके डालेंगे पकौड़े को और अच्छे से बनाएंगे। आप इसमें अपने हिसाब से छोटे बड़े ले सकते हैं, आपको जैसा पसंद आए। तो हमें यहाँ पे एक एक करके सारे को डालना है, जितना हमारे तेल में डला सके। तो देखिए मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद हम इसे धीमी आंच पे ही धीरे-धीरे करके पकाएंगे।
इसे पकने में थोड़ा टाइम लगता है तो आप जल्दी जल्दी ना करें, वरना बीच में कच्चा ही रह जाएगा। तो देखिए हम इसे धीमी आंच पे ही पकाएंगे और इसे अच्छे से उलट पलट लेंगे और इसे हम ब्राउन कलर तक पकाएंगे जब तक हमारा अच्छे से ना पके। तो देखिए ये लगभग हमारा पक चुका है और फिर हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। आप इसे चटनी के साथ भी खा सकते हैं या फिर चाय के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए अब हमारा पक चुका है पकौड़ा, इसे हम निकाल लेंगे। दोस्तों ये जो रेसिपी है अपने घरों में ज़रूर एक बार ट्राई करें। तो ऐसे ही रेसिपी पाने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने दोस्तों में शेयर करें।